इस वीडियो में हम जानने वाले हैं रिटर्न के बारे में। एक तरफ है ज़्यादा रिटर्न और एक तरफ है कम रिटर्न। तो एज ए investor आपके लिए कौन सा रिटर्न बेहतर है वो इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, और एज ए investor आपको कौन सा रिटर्न पसंद होता है वो भी हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं financial education का ये एपिसोड। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ज़्यादा रिटर्न और कम रिटर्न का कौन सा एग्जाम्पल है जो हम लेंगे इस वीडियो में। तो एक तरफ ज़्यादा रिटर्न है वो 50 से लेके 100% का रिटर्न है, और एक तरफ है कम रिटर्न जो 10 से लेके 15% का रिटर्न है। तो जो 50 से लेके 100% का रिटर्न है वो बहुत ही अच्छा रिटर्न है, और 10 से लेके 15% का जो रिटर्न है वो बहुत ही कम रिटर्न है, एक एवरेज रिटर्न है जो इक्विटी का लॉन्ग टर्म में सेंसेक्स हो गया, निफ्टी हो गया, वो लॉन्ग टर्म में इतना ही रिटर्न दे पाता है। तो अगर मैं आपसे अभी पूछूं कि आपके लिए आपके लिए कौन सा रिटर्न बेहतर होगा, तो आपका जो जितने व्यूअर इस वीडियो को देख रहे हैं 100% व्यूअर का यही जवाब होगा कि उनको ये रिटर्न चाहिए जो 50 से लेके 100% का रिटर्न है, उनको यही रिटर्न चाहिए। और मैं भी उन्हीं में से हूँ, आप में से ही हूँ, मुझे भी यही रिटर्न चाहिए, क्योंकि सभी को ज़्यादा रिटर्न अच्छा लगता है और सभी को ज़्यादा रिटर्न चाहिए होता है। लेकिन हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे कि ज़्यादा रिटर्न आपके लिए अच्छा है या जो कम रिटर्न है वो आपके लिए अच्छा है। तो चलिए एक आसान एग्जाम्पल समझते हैं। एक शेयर है जिसका प्राइस है 100 रुपया और एक साल में उसका जो रिटर्न है वो 100% रिटर्न देता है। तो एक साल में जो उसका रिटर्न हो जाएगा 100 रुपये का शेयर हो जाएगा अगले साल 200 रुपये का, जब उसमें 100% रिटर्न दिया तो। अगले साल फिर वो रिटर्न 50% का करेक्शन देता है, क्योंकि जो तेजी से कोई भी शेयर भागता है तो उसमें करेक्शन भी आता है। तो 200 का शेयर हो गया, उसमें 50% का करेक्शन आया अगले साल। तो अब उसका जो प्राइस हो गया दो साल के बाद इन्वेस्ट करने के बाद, वो 200 का शेयर जब 50% करेक्ट होगा तो वो 200 से 100 रुपये पे आ जाएगा, क्योंकि उसमें 50% का करेक्शन आया है। अब आपने जो इन्वेस्ट किया था दो साल पहले वो 100 रुपये पे किया था, और दो साल के बाद वो 100 रुपये पे ही उसका प्राइस है, यानी कि कोई भी रिटर्न आपको दो साल में नहीं मिला है। अच्छे रिटर्न देने के बाद भी इसका यही हाल है। और ऐसा ज़्यादातर जो शेयर जो बहुत ही ज़्यादा से ग्रो करता है, बहुत ही तेज़ी से भागता है, उसका यही हाल होता है। एक साल अच्छा चलता है, फिर अगले ही साल उसका में करेक्शन आता है, जिस करेक्शन में आपका जितने भी रिटर्न है वो वाइप आउट हो जाते हैं। दूसरी तरफ एग्जांपल लेते हैं एक ऐसे शेयर का जिसका जो रिटर्न है 10 से लेकर 15% का है, तो उसका उस शेयर का भी प्राइस है 100 रुपया और एक साल का जो इसका रिटर्न है वो 10% मान के चलते हैं। तो अगले साल उसका प्राइस होगा, शेयर प्राइस होगा 110 रुपया। अगले साल वो एक 10% से और ग्रो होता है, अगले साल दो साल के बाद उसका रिटर्न हो जाएगा, यानी जो उसका शेयर प्राइस होगा 121 रुपया होगा। तो दो साल पहले आपने 100 रुपया पे किसी उस शेयर को इन्वेस्ट किया था, अब उसका प्राइस है 121 रुपया। यानी दो साल में एक शेयर जो बहुत ही अच्छा से ग्रो किया, बहुत ही तेज वाला रिटर्न दिया, जो आपको पसंद है, जो मुझे पसंद है, उसको वो सेम प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। लेकिन एक तरफ है जो कम रिटर्न दे रहा है लेकिन कंसिस्टेंट बेसिस पे दे रहा है, उसमें आपको दो साल के बाद एक अच्छा रिटर्न दिख रहा है, 10 से 12% का रिटर्न आपको दिख रहा है। तो कहने का यही मतलब है, मोरल ऑफ द स्टोरी यही है कि जो ज़्यादा तेज़ी से जो शेयर बढ़ते हैं, जो अच्छा रिटर्न देते हैं एक साल दो साल में, वो गिरते भी उतने ही तेज़ी से है और जितने भी रिटर्न है आपके वाइप आउट हो जाते हैं, यानी कि ख़त्म हो जाते हैं, जीरो हो जाते हैं, या बहुत से ऐसे केस में वो नीचे भी चले जाते हैं आपके बाइंग प्राइस से। लेकिन जो कंसिस्टेंट बेसिस पे जो स्टेडी रिटर्न देता है, दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट से जो ग्रो करता है, वो आपको हर साल रिटर्न देते रहता है और लंबे समय में वो आपको compounding का भी उस शेयर में बहुत ही अच्छा इफेक्ट देखने के लिए मिलता है, क्योंकि compounding भी ऐसे ही शेयर पे काम करता है लॉन्ग टर्म में, और वेल्थ भी ऐसे ही शेयर में बनता है जो कंसिस्टेंट बेसिस पे दस परसेंट, बारह परसेंट से ग्रो कर रहा है, पंद्रह परसेंट से ग्रो कर रहा है। लेकिन वैसे शेयर में compounding भी अच्छे से काम नहीं करता है, जो एक साल तो सौ परसेंट रिटर्न देता है, अगले साल पचास परसेंट करेक्शन देता है, फिर अगले साल साठ परसेंट का रिटर्न देता है, फिर अगले साल पचास परसेंट से गिर, गिर जाता है, तो वो उसमें कोई भी compounding भी काम नहीं आता है और आपको रिटर्न भी अच्छा नहीं मिल पाता है। और जितने भी आप फंड मैनेजर देखेंगे, पढ़ लिख के आते हैं, बड़े-बड़े कॉलेज से आते हैं, डिग्री लेके आते हैं, लेकिन उनका जो रिटर्न है लॉन्ग टर्म का, उनके जितने भी म्यूचुअल फंड्स चलते हैं, स्कीम चलते हैं, चाहे वो कोई पीएमएस चला रहा है, जितने भी फंड मैनेजर है वो दस से लेके बीस परसेंट तक का ही रिटर्न दे पाते हैं over a long period of time. कोई कोई जो म्यूचुअल फंड हाउस है वो बीस परसेंट, बाईस परसेंट का मैक्स टू मैक्स रिटर्न दे पाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि उनका भी जो स्कीम है वो किसी साल अच्छा परफॉर्म नहीं करता है, उनका भी जो स्कीम है किसी साल चालीस परसेंट, पचास परसेंट से ग्रो करता है, लेकिन वो कंसिस्टेंट बेसिस पे उतने परसेंट से ग्रो करना किसी भी म्यूचुअल फंड स्कीम को, किसी भी शेयर को बहुत ही मुश्किल होता है लॉन्ग लंबे समय पे। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे पेनी शेयर को इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि पेनी शेयर जो पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगाता है वो जब गिरता है तो आपको निकलने का मौका भी नहीं देता है। तो हमेशा आपको अच्छे शेयर में निवेश करना है और जो स्टेडी रिटर्न है, इस एग्जाम्पल से आप समझ गए होंगे कि जो स्टेडी रिटर्न है यानी कि जो कंसिस्टेंट रिटर्न देते हैं दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट का जो आपको कंसिस्टेंट रिटर्न देते हैं, वही कंपाउंडर होते हैं लंबे समय में, वही आपको रिटर्न दे पाते हैं। तो ऐसे स्टॉक्स को आपके, आपके अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना है और इन्वेस्ट करना है। इस वीडियो का ये मकसद भी नहीं है कि आपको ग्रोथ स्टॉक्स में इन्वेस्ट नहीं करना है, ग्रोथ स्टॉक्स में भी आपको इन्वेस्ट करना है, लेकिन ग्रोथ स्टॉक्स भी जो होते हैं वो कंसिस्टेंट रिटर्न देते हैं। किसी साल अगर पचास परसेंट रिटर्न देते हैं तो अगले साल बीस परसेंट देते हैं, फिर दस परसेंट करेक्शन देते हैं और फिर ऐसे ऐसे वो धीरे धीरे चलते रहते हैं। लेकिन वो एक पॉजिटिव रिटर्न देते हैं आपको लंबे समय में। ऐसा नहीं है कि आपका पैसा बिल्कुल भी दो साल बाद, चार साल बाद जिस प्राइस पे आपने इन्वेस्ट किया है उस प्राइस से एकदम जीरो है, कोई भी रिटर्न आपको नहीं मिलता है। तो हमेशा आपको स्टेडी रिटर्न पे ध्यान देना है, स्टेडी रिटर्न पे आपको फोकस करना है। और इन्वेस्टमेंट का सबसे अच्छा तरीका भी यही है कि आपको कम रिटर्न पे फोकस करना है लेकिन कंसिस्टेंट रिटर्न पे फोकस करना है। ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं। इस वीडियो से आपको कुछ सीखने के लिए मिला है या नहीं मिला है वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा है वो भी कमेंट करके बताएं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और भी कोई इस तरह का आपके मन में सवाल है stock market mutual fund से रिलेटेड तो जरूर कमेंट करके बताएं। और ऐसे ही ढेर सारे वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यहाँ तक आपने इस वीडियो को देखा इसके लिए आपका धन्यवाद।